हाल ही में भारत सरकार ने टिकटॉक समेत उन साठ चाइनीज़ ऐप पर प्रतिबंध लगा दिया है। ये बैन लगने के बाद PUBG अचानक से ट्रेंड करने लगा है। लोग ये सवाल कर रहे हैं कि जब इतने चाइनीज़ ऐप को बैन किया गया है तो PUBG को बैन क्यों नहीं किया गया? PUBG को बैन नहीं किए जाने के पीछे एक बड़ा कारण है। आपको बता दें कि PUBG एक दक्षिण कोरियाई कंपनी जिसका नाम ब्लू होल है, उसकी सब्सिडियरी कंपनी है, उसी ने बनाया है। ये साल 2000 में आई जापानी फ़िल्म बैटल रॉयल से प्रेरित है। अब ये सवाल उठता है कि दक्षिण कोरियाई कंपनी का बनाया हुआ गेम है तो लोग इसे चाइनीज़ क्यों बता रहे हैं और चीन से इसका क्या संबंध है, वो भी हम आपको बता देते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी गेम कंपनियों में से एक टेंसेंट गेम्स चीन की कंपनी है। टेंसेंट गेम्स ने PUBG को चीन में लॉन्च करने का ऑफर दिया और कुछ हिस्सेदारी भी खरीदी। हालांकि PUBG को चीन में बैन कर दिया गया, बाद में इसे चीन में एक नए नाम से लाया गया। फिलहाल प्ले स्टोर पर भी इस गेम का पब्लिशर टेंसेंट गेम ही है। इस तरह से देखा जाए तो PUBG की ऑनरशिप मिक्स है, लेकिन दक्षिण कोरिया की कंपनी ब्लू होल PUBG पर पूरी तरीके से अपना स्वामित्व बताती है और यही एक बड़ी वजह बना चाइनीज़ ऐप के बैन में PUBG के नाम का शामिल न होने की। आपको बता दें कि PUBG की तरह जूम को भी बैन नहीं किया गया है। जूम भी चीन नहीं बल्कि अमेरिका की कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया के सैन जोस में है। हालांकि कंपनी की बड़ी वर्कफोर्स चीन में काम करती है, जिस पर पिछले दिनों सर्विलांस और सेंसरशिप को लेकर सवाल खड़े किए गए थे। बहरहाल PUBG और जूम का कनेक्शन भले चीन से हो, लेकिन इसकी ऑनरशिप चीन से नहीं है। जबकि इसके अलावा TikTok, Likee, UC browser, Cam Scanner जैसे और भी बहुत फेमस ऐप शामिल है जिन्हें बैन किया गया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.